नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। यहां आप सभी के साथ बात करने वाला हूं एक ऐसे स्टॉक के बारे में, एक ऐसी खबर के बारे में जिसके बारे में हमने कल कवर किया था। लेकिन इंटरेस्टिंग पार्ट ये कि उसको लेकर काफी सारे कमेंट्स और काफी सारी वीडियोस इस प्रकार की बन रही हैं, ये फेक न्यूज है। अब एक्चुअली में ये फेक है या रियल है, इसको समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो खबर बता दूं, जीक्यूजी पार्टनर फंड जो कि राजीव जैन जी का है, इन्होंने खरीदारी करी है पतंजलि फूड के शेयर में क्यू फोर में, क्वार्टर फोर में आठ परसेंट के समथिंग का स्टेक हो गया, आठ परसेंट के समथिंग का स्टेक इन्होंने एडिशनल खरीदा है। पहले मैं आपको बताना चाहूंगा जो अपडेट हमने शेयर करी थी और जो अपडेट इस समय मार्केट में है, वो अपडेट ये कि क्यू थ्री में राजीव जैन जी के जीक्यूजी पार्टनर्स फंड पे पतंजलि फूड में 3.4% के समथिंग का स्टेक था, जो कि बढ़कर क्वार्टर फोर की अपडेट में हो गया है 11.48% का। यानी कि आप ये कह सकते हो कि जीक्यूजी पार्टनर फंड का स्टेक पतंजलि फूड के शेयर में ऑलमोस्ट 8% से क्यू फोर में इंक्रीज हुआ है। यही चीज मैंने आप सभी के साथ शेयर करी थी, यही कल मार्केट में आई ओपन मार्केट में, जिसके बाद शेयर का प्राइस शूट कर गया 8% तक इंट्राडे में। अगर आप स्टॉक का चार्ट देखेंगे एक सिंगल डे का पतंजलि फूड का, तो आपको दिखेगा कि इसमें जैसे ही ये खबर आई है काफी बड़ा शार्प अपटिक देखने को मिला है आपको। एग्जैक्टली टाइम बताऊं तो दो बज के चालीस मिनट पे शेयर का भाव तेरह सौ पचास रुपए पे था। उसके बाद ये खबर फ्लैश हुई बिजनेस चैनल्स पे, स्टॉक शार्प शूट करता हुआ दिखाया, फोर्टीन हंड्रेड रुपीज पे चला गया और चौदह सौ चौबीस रुपए का हाई लगाया है। स्टॉक में वॉल्यूम्स भी काफी इंटरेस्टिंग ट्रेड हो गए उसी समय के दौरान, लगभग 21 लाख शेयर टोटल ट्रेड हुए, जिसमें से मैक्सिमम शेयर्स वही एक घंटे में ट्रेड हुए दो बज के चालीस मिनट के बाद। और एवरेज वॉल्यूम्स अगर मैं देख रहा हूं तो 5.7 लाख शेयर्स का है। पतंजलि के चार्ट पे वापस से आऊंगा, लेकिन ये जो वॉल्यूम्स की कहानी मैंने आपको बताई है, एक बार इसमें यह देखना होगा कि कल जो वॉल्यूम्स आए उनमें डिलीवरी कितनी आई। तो डिलीवरी परसेंटेज अगर मैं देखूं तो केवल 23% है। दैट मींस खबर मार्केट में आई, शेयर का प्राइस शूट कर गया, लोगों ने खरीदा बेचा पता नहीं लेकिन कैरी नहीं कराया, खरीदा बेचा पता नहीं लेकिन कैरी नहीं कराया। वो मैं इसलिए कह सकता हूं क्योंकि 21 लाख शेयर्स में से 5 लाख शेयर डिलीवर हुए हैं और 23% की डिलीवरी परसेंटेज है। अगर आप इंटरेस्टिंगली देखें तो इसमें एवरेज जो वॉल्यूम ट्रेड हो रहे हैं बड़े लंबे समय के तो 4 लाख दिख रहे हैं, लेकिन बीते 5 दिनों की बात करूं तो 9.5 लाख शेयर्स ट्रेड हो रहे हैं, जिसमें से 3.5 लाख शेयर डिलीवर हो जाते हैं। तो वॉल्यूम्स आपके कल नॉर्मल डेज के मुकाबले में देखूं तो डबल से ज्यादा थे, लेकिन डिलीवरी परसेंटेज केवल और केवल डेढ़ लाख ज्यादा बढ़ी। तो डिलीवरी उतनी नहीं देखने को मिली है। देखिए डिलीवरी पे हमेशा इंपॉर्टेंट, मतलब हमेशा नजर बनानी चाहिए आपको, वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है स्टॉक के लिए, क्योंकि वही आपको बताती है कि इन्वेस्टर्स जो हैं वो उस स्टॉक को लेकर क्या सोच रहे हैं कि कल क्या करेगा। मैं आज खरीद के आज बेच दूं या आज बेच के आज खरीद लूं, ये मेरा सौदा इंट्राडे में कट गया, मेरे को फर्क नहीं पड़ता कल शेयर क्रैश हो जाए या पचास परसेंट ऊपर चला जाए, मेरे को फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर मैं उसमें पैसा लगा रहा हूं और कैरी कर रहा हूं, डिलीवरी लेके जा रहा हूं, तो मेरे को फर्क पड़ेगा। मैं चाहता हूं कि ये शेयर ऊपर जाए कल, मेरा जो मोटिव होगा, मेरा जो इंटेंशन होगा, मेरी जो थॉट प्रोसेस होगा उस स्टॉक के लिए, वो ये होगा कि ये शेयर कल ऊपर जाएगा, तभी तो मैं कैरी करके जा रहा हूं कि मेरा पैसा बनेगा। तो डिलीवरी परसेंटेज हमेशा एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। अब, अब पतंजलि के फूड में क्या हुआ, डिलीवरी, सॉरी वॉल्यूम्स बड़े आए, खबर बड़ी आई और शेयर का प्राइस शूट कर गया। उसके बाद हर एक न्यूज जो भी कवर करता है बिजनेस की, उसने इसको कवर करा है, हर ऐप ने, बिजनेस चैनल्स पे अपडेट आई है। अब लोगों ने वीडियोस भी बनाई यूट्यूबर्स ने, और उन्होंने कहा कि ये फेक न्यूज है। अब फेक है या रियल है, देखो ये आपको बताने वाला इस समय कोई नहीं है, मैं हूं या कोई थर्ड पर्सन है, वो आपके साथ व्यू कैसे शेयर करता है। मनी कंट्रोल पे कोई खबर आ जाए, मिंट पे आ जाए, इकोनॉमिक टाइम्स पे आ जाए, बिजनेस चैनल्स पे आ जाए, कंपनी की बीएसई ऑफिशियल वेबसाइट पे कंपनी कुछ पोस्ट कर दे, वही तो हम आपके साथ शेयर कर सकते हैं। किसी के पास इतनी अथॉरिटी तो नहीं है कि कोई डायरेक्ट कंपनी के मैनेजमेंट से बात करके पूछ रहा है, हाँ जी क्या कुछ ऐसा हुआ है, इतनी अथॉरिटी तो नहीं है। या फिर किसी के पास इतना, इतनी पावर भी नहीं है कि वो डायरेक्ट जीक्यूजी पार्टनर्स फंड को ही फोन कर रहा है, हाँ जी आपने क्या फंड स्टेक बढ़ाया है पतंजलि फूड में, नहीं है। तो हम सब कैसे आपके साथ वीडियोस कवर करते हैं, मैं अपनी बात कर लेता हूं, मैं आपके साथ जो चीजें शेयर करता हूं, क्या मैं डायरेक्ट नहीं, या तो कहीं मिंट पे पोस्ट हो रही है, कंपनी की ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर पोस्ट हो रही है, बीएसई की वेबसाइट पे कंपनी ने कोई अपडेट दी है, डिस्क्लोजर दिया है, या बिजनेस चैनल्स पे कोई खबर आ रही है, या फिर ब्लूमबर्ग के हवाले से, राउटर्स के हवाले से, या किसी भी न्यूज एजेंसी की तरफ से खबर आ रही है। इसको शॉर्ट और सिंपल लैंग्वेज में समझें तो जितनी भी देश दुनिया में चीजें हो रही हैं वो सब आपको कौन बताता है, कोई ना कोई न्यूज चैनल, आप डायरेक्टली तो नहीं जानते। सेम न्यूज चैनल्स की जगह यहाँ पे कुछ एप्लीकेशंस हैं जो स्टॉक मार्केट से रिलेटेड, फाइनेंस से रिलेटेड जानकारी टाइम टू टाइम प्रोवाइड करती हैं। वही जानकारी हम लोग पढ़ते हैं और आपके साथ शेयर करते हैं, इससे ज्यादा कुछ नहीं है। और उस पर अपना व्यू रख देते हैं, हर बंदा अपना व्यू रख सकता है। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि भाई ये तो हमें भी पता है, डेफिनेटली आपको पता है क्योंकि आपका भी अपना व्यू है, हर बंदे का अपना व्यू है, लेकिन उसको जब आपके व्यू के साथ किसी और का व्यू मैच करता है तो कॉन्फिडेंस आ जाता है, आपके व्यू के साथ किसी का व्यू मैच नहीं करता है तो आप कंफ्यूज हो जाते हो। यहां पे आपके लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपका कॉन्फिडेंस और कन्विक्शन कि आप में ज्यादा है या जो सामने वाला बोल रहा है उसमें ज्यादा है। तो मेरा मानना यह पतंजलि फूड की ये जो खबर है ये हर वेबसाइट पे है। अब ये फेक है या रियल है इसका पता तो देखो तभी चलेगा जब कंपनी ऑफिशियली बीएसई की वेबसाइट पे डिस्क्लोजर देगी, जो कि अभी तो नहीं आया है।
अगर आता है तो मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगा, या फिर जीक्यूजी पार्टनर फंड खुद बोल दे कि भैया हमने नहीं बढ़ाया कोई स्टेक, फेक न्यूज है। जैसे वेदांता के केस में हुआ था, खबर चली कि वेदांता में जीक्यूजी पार्टनर फंड खरीदारी कर सकता है, अगले दिन जीक्यूजी पार्टनर फंड ने कह दिया कि नहीं हम तो नहीं कर रहे खरीदारी, ये तो गलत न्यूज चल रही है। मैंने आपके साथ दोनों वीडियो कवर करी थी। सेम अभी तक जीक्यूजी पार्टनर फंड की तरफ से भी कोई अनाउंसमेंट नहीं आई है, सेम अभी तक आपका पतंजलि से भी कोई अनाउंसमेंट नहीं है। लेकिन मिंट, इकोनॉमिक टाइम्स, गूगल पे आप सर्च कर लो, या फिर जी बिजनेस बोल लो, या फिर सीएनबीसी टीवी 18 देख लो, सीएनबीसी आवाज देख लो, हर जगह ये फ्लैश हुई है कल खबर कि जीक्यूजी पार्टनर फंड ने स्टेक बढ़ाया है। तो अब ये सच है झूठ है वो कोई नहीं जानता है, लेकिन ये खबर हर जगह आ रही है, अब हर जगह तो गलत खबर नहीं आएगी। तो ये मेरी तरफ से आपके लिए अपडेटेड वीडियो थी। वन मोर थिंग, कुछ लोग कह रहे हैं भाई शेयर होल्डिंग पैटर्न में तो जीक्यूजी के पास इतना दिख रहा है। दोस्त अपडेट होने में टाइम लगता है। आपके लिए स्टेक अगर आज बढ़ गया है तो वो आज अपडेट नहीं हो जाएगा, हर क्वार्टर के बाद जब कंपनी अपडेट देती है तब अपडेट हमारे पास पहुंचता है। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.